हेलो दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? ये बेसिकली हमारी ज्योग्राफी में मैपिंग सीरीज है। इसमें क्या करेंगे हम, बेसिकली आठ से दस लेक्चर है, उसमें सारा Asia, Europe, basically Africa, North Africa, South Africa, Australia, New Zealand, even South East Asia, सारे continent basically lecture by lecture cover कर लेंगे। ठीक है, इसमें देखिए पहला लेक्चर, पहला जो छोटा सा टॉपिक है ऑस्ट्रेलिया। इसमें क्या करेंगे हम, ऑस्ट्रेलिया की बेसिकली क्या करेंगे, मैपिंग करेंगे। बेसिकली मैपिंग देखेंगे, physical, physio, physiological feature, riverine, desert and so and so on, फिर पॉलिटिकल फीचर। तो देखिए ऑस्ट्रेलिया बेसिकली देखिए सिक्स प्रोविंसेस है ऑस्ट्रेलिया में। देखिए वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया, ठीक, northern Australia, southern Australia, Queensland, New South Wales and Victoria, and that is a Tasmania. Okay, so this is you can say you can say that the political division, यानी कि पॉलिटिकल कनोटेशन ऑफ ऑस्ट्रेलिया। ठीक है, नेक्स्ट स्लाइड देख लेते हैं। देखिए कुछ टर्मोलॉजी है, उनको उन पे बात कर लेते हैं। In terms of settlement Australia new island, Australia को क्या बोला जाता है, न्यू आइलैंड बोला जाता है। ठीक है, okay, smallest smallest continent but largest island. Okay, यानी कॉन्टिनेंट स्मॉल है बट आइसलैंड लार्जेस्ट है। किसने डिस्कवरी की? बेसिकली डच, यानी कि डच एक डिस्कवर थे, उनका नाम था न्यू हॉलैंड, उन्होंने इसकी डिस्कवरी की। ठीक है, okay, another information, Matthew Flinders British sir Matthew Flinders British circumventing Australia gave name Australia, यानी कि इन्होंने ऑस्ट्रेलिया नाम दिया। इन्होंने क्या किया, ऑस्ट्रेलिया के चारों ओर चक्कर लगाया और इन्होंने ही ऑस्ट्रेलिया का नाम दिया है। This little bit you can say that little bit information regarding Australia, so important है। ठीक है, सेकंड स्लाइड देखते हैं। अब देख ली फिजियोग्राफिक फीचर देख लेते हैं। स्पेशली इसमें क्या करेंगे हम, रेंज कवर करेंगे। ठीक है, रेंजेस कवर करेंगे ऑस्ट्रेलिया की रेंजेस। देखिए सबसे देखिए ग्रेट डिवाइडिंग रेंज, ये ये वाली ये ग्रेट डिवाइडिंग रेंज है। ठीक, ये फिर देख लीजिए, देखिए मैकडोनाल्ड रेंज, ठीक है, मैग्रोव रेंज, ये आप क्या करिए अपने मैप पे इन्हें लोकेट कर लीजिए, ये सभी इंपॉर्टेंट हैं बेसिकली। ठीक है, देखिए रेनॉल्ड रेंज, ओके, फिर देख लीजिए ऑस्ट्रेलियन आल्प्स, ओके ओके, अब थोड़ा सी देख लेते हैं। देखिए Indian Ocean, okay, Timor Sea, Arafura Sea, Gulf of Carpentaria, Coral Sea, okay, Pacific Ocean. This is Bass Strait. Bass Strait basically ये बेसिकली कनेक्टिव चैनल है जो बेसिकली क्या करता है, पैसिफिक ओशियन इंडियन ओशियन को कनेक्ट करता है, ऑस्ट्रेलिया तस्मानिया को कनेक्ट करता है, और सदर्न में क्या है, Indian Ocean. So this basically some ranges and some water bodies, major and minor water bodies, ये आपको पता होनी चाहिए इनकी लोकेशन कहाँ कहाँ पे है। बेसिकली पूछ देंगे बास स्ट्रेट कहाँ पे है, ग्रेट डिवाइडिंग रेंज किस साइड में है, पैसिफिक की किस साइड में है, ऑस्ट्रेलिया की किस साइड में, something like that. McDonald range कहाँ पे है, स्पेशली State exam, PCS, NSSC, something like that, even UPSC informative question बनने लगे हैं, तो geography one of the hot topic, specially mapping, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, अब देखिए प्लेटू देख लेते हैं। टेबल लैंड में, table land means some part of the I, some part of the land basically क्या होते हैं, मोर देन 5 किलोमीटर अप होते हैं, ठीक है। टेबल लैंड या उनको प्लेटू बोलते हैं। देखिए किम्बरले प्लेटू, ठीक, ओके, कैप यॉर्क पेनिनसुला और हिमलैंड, ये बेसिकली अपलैंड है, ठीक है। बर्कले टेबल लैंड और इरी पेनिनसुला, ये बेसिकली सभी इंपॉर्टेंट है। पूछ लेंगे इरी पेनिनसुला कहाँ है, तो ये ऑस्ट्रेलिया में, ठीक। नेक्स्ट स्लाइड देखिए, नेक्स्ट स्लाइड में डिजर्ट देखिए। डिजर्ट में देखिए सबसे पहला डिजर्ट देखिए, ये बेसिकली जो वेस्टर्न पार्ट ऑफ वेस्टर्न और central part of the Australia, these are desert feature. जैसे ये इनकी लोकेशन आपको पता होना चाहिए, great sandy desert, Tanami desert, Simpson desert, Gibson desert और ग्रेट विक्टोरिया डेजर्ट। पूछ सकते हैं कि ग्रेट विक्टोरिया, गिब्सन और ग्रेट ये किसमें है, वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया में, ठीक, वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया में। ये बेसिकली नदर्न ऑस्ट्रेलिया में। सिम्पसन यानी कि क्वेश्चन बन सकता है कि all the, all the desert of Australia comes under Western Africa, नहीं, only 3 desert, great sandy desert, Gibson और great Victoria, they come in Western Africa. Tanami and Simpson come in northern Africa, okay, sorry northern Australia, sorry northern Australia, ठीक है। आगे देखिए ग्रेट आर्टिजियन बेसन, ये बेसिकली जो बेसन है ये बेसिकली क्या है, ये बेसिकली, ये basically kind of little bit depressional zone है, डिप्रेशनल जोन या लो लैंड है। इसमें क्या है, वाटर रिसोर्सेस, यानी कि water resources, water resources specially ground water, ठीक, यानी कि ये ground water reserve of the Australia है, ठीक है। आगे देखिए अब इसका इम्पोर्टेंट देखिए, आर्टिजियन बेसिन ऑफ ऑस्ट्रेलिया, ये देखो यार इतना लंबा है इस तरीके से देखिए, देखो artesian, artesian basin confined ground water, I already told you, largest and deepest artesian basin of the world, यानी कि सबसे बड़ा और सबसे गहरा भी है। Biggest source of fresh water for a central Australia, यानी कि सेंट्रल ऑस्ट्रेलिया जो कि डेजर्ट रीजन है, यानी कि सेंट्रल ऑस्ट्रेलिया में तनामी सिम्पसन जो कि डेजर्ट रीजन है उसके लिए ये बेसिकली वाटर प्रोवाइड कराता है, यानी कि और remaining new remaining basically Victoria and something like in provinces में भी, ठीक है। आगे देखिए मुरे डार्लिंग बेसिन, बेसिकली ये क्या है, मुरे डार्लिंग बेसिन बेसिकली क्या है, मुरे और डार्लिंग दो रिवराइन, ये रिवराइन बेसिन है, ठीक है। ये देखिए, ये देखिए ये, ये निकलती है बेसिकली कहाँ से, ग्रेट डिवाइडिंग रेंज से, ठीक है, ग्रेट डिवाइडिंग रेंज से निकलती हैं और ये इनका बेसिन है, ठीक है। इसका इम्पोर्टेंस देख लेते हैं। देखिए Darling river originate from great dividing range, I already told you, ठीक है। ये देखिए ग्रेट डिवाइडिंग रेंज, ठीक है, डार्लिंग और Murray, these are two river combined, इनके बेसिन की हम स्टडी कर रहे हैं, ठीक है। Darling river, great dividing range और Murray from the Snowy mountain, Murray कहाँ से, स्नोई माउंटेन, ठीक है, मुरे निकलती है स्नोई माउंटेन से, ओके। टेम्परेट ग्रासलैंड, इन्हीं के बेसिन में क्या है, टेम्परेट ग्रासलैंड डाउन्स पाए जाते हैं, ठीक है। Dairy farming and wheat production, यानी यूटिलिटी क्या है, डेयरी फार्मिंग, डेयरी फार्मिंग और बीट प्रोडक्शन यहाँ लार्ज, लार्ज स्केल पे होता है, ठीक है, मुरे और डार्लिंग बेसिन में। नेक्स्ट देख लीजिए क्लाइमेट देख लेते हैं, यानी कि देखिए जो इक्वेटोरियल रीजन में होगा वो बेसिकली इक्वेटोरियल, बेसिकली इक्वेटोरियल रीजन से इधर वाला, इधर क्या होगा, जो नदन, देखिए नदन ये वाला नॉर्थ वेस्टर्न के ट्रॉपिकल मानसून सीजन में आता है, ठीक है। ये देखिए हॉट डेजर्ट हो गया, यानी कि डेजर्ट क्लाइमेट हो गया। ये वाली पर्थ, ठीक है, मेडिटेरियन क्लाइमेट हो गई, ठीक है। ये देखो टेम्परेट क्लाइमेट हो गई, ये ग्रासलैंड भी टेम्परेट क्लाइमेट वाला हो गया। ये देखो ह्यूमिड सब ट्रॉपिकल, ओके, ये देखो ट्रॉपिकल गैस ग्रासलैंड, ओके। तो मोर और लेस लिटिल बिट देखिए ट्रॉपिकल, सम ह्यूमिड और डेजर्ट और Mediterranean and temperate, more most of that basically जो क्लाइमेट कंडीशन है ऑस्ट्रेलिया में ड्यू टू फिजियोलॉजिकल फीचर और ज्योग्राफिकल फीचर के हिसाब से अरेंज है, ठीक है। आगे देखिए मेन इको-, मेन इकोनॉमिक एक्टिविटी देख लीजिए, एग्रीकल्चर होता है, ठीक है, कहाँ, मुरे डार्लिंग बेसिन में, animal husbandry same region, mining sector specially western, western Australia, service industry, education and tourism, okay, these are main economic activity of the Australia, ठीक है। आगे देखिए एग्रीकल्चर, नाउ एग्रीकल्चर पढ़ लेते हैं। देखिए ट्रॉपिकल, ट्रॉपिकल मानसून वाले रीजन में देख लीजिए शुगर केन होता है, कॉटन होता है, टोबैको एंड मेज, ठीक है। डाउन्स वाले रीजन में ये मुरे डार्लिंग, जो मुरे डार्लिंग वाला बेसन था, इसमें, इसमें क्या होता है, बीट, बीट कल्टीवेशन होता है। देखिए ह्यूमिड और सब, सब में क्या होता है, राइस, ह्यूमिड सब ट्रॉप राइस एंड बीट होता है। मेडिटेरियन वाली रीजन में क्या होता है, मेडिटेरियन ग्रास, मेडिटेरियन क्लाइमेट में क्या होता है, citrus fruit, wine cultivation, wine production and Tasmania fruit cultivation, यानी ये वाला रीजन यहीं से बिलोंग करते हैं mister Ricky Ponting, former Australian captain, ठीक है, फ्रूट कल्टीवेशन, ओके।
आगे देखिए एनिमल हस्बेंड्री स्पेशली, अब देखिए डिजर्ट रीजन है तो क्या होगा, डिजर्ट रीजन है तो basically same desert, semi desert, tropical, इस तरीके की रीजन है। देखिए तो देखिए डिजर्ट रीजन में क्या होगा, सीप कल्टीवेशन होगा, cattle cultivation, sorry cattle rearing होगी, okay, sheep rearing, wool and lamb meat, यानी कि वूल एंड मीट प्रोडक्शन के लिए, cattle rearing for meat and dairy production specially downs वाले रीजन में, ठीक है। आगे स्लाइड देख लीजिए, सीप रीयरिंग ऑस्ट्रेलिया, कौन सी सीप है, तो ये इंपॉर्टेंट है, पीसीएस में पूछ सकते हैं कि मरीनो सीप कहाँ से बिलोंग करती है, ये बिलोंग करती है ऑस्ट्रेलिया से, ठीक है। क्वालिटी क्या है, हाई क्वालिटी वूल, यानी कि इसकी जो ऊन होती है ना वो बहुत हाई क्वालिटी होती है, ठीक है। और जो सीप फार्म्स होते हैं उनको कहते हैं स्टेशंस, यानी कॉल्ड सीप फार्म को क्या कहते हैं, स्टेशंस। अब क्वेश्चन बन सकता है कि स्टेशन किस कॉन्टिनेंट के सीप, सीप फार्म को कहते हैं, तो ऑस्ट्रेलियन कॉन्टिनेंट, ठीक है। Selective breed of superior genetic line, यानी कि इनकी जो जेनेटिक सुपीरियर स्पीसीमेन की इनकी जो ब्रीड होती है वो जेनेटिकली बहुत ही बहुत सुपीरियर होती है, स्पेशली वूल कल्टीवेशन, वूल प्रोडक्शन के लिए, ठीक है। नेक्स्ट देखिए डेयरिंग इन ऑस्ट्रेलिया, यानी कि डेयरिंग बेसिकली कहाँ, डाउन्स वाले रीजन्स में, मुरे डार्लिंग बेसिन में, ठीक है, ये वाला region. Dairy cow were brought from England, कहाँ से, काउ कहाँ से इंपोर्ट की गई, इंग्लैंड से, ठीक है। कमर्शियल, कमर्शियल डेयरिंग होती है sophisticated with with utilization of technology, यानी कि हाई टेक, यानी कि हाई टेक, यानी कमर्शियल, कमर्शियल डेयरिंग होती है। Large pasture land, herd management, large number of cattle under farm, यानी कि कमर्शियल स्केल पे with help of technology, transportation, communication, उनकी हेल्प से बेसिकली कमर्शियल लेवल पे डेयरी फार्मिंग होती है, ठीक है। फिर उनको प्रोडक्ट को प्रोसेस करके एक्सपोर्ट किया जाता है विद अनदर कंट्री, ठीक है। अब देखिए माइनिंग, ऑस्ट्रेलिया माइनिंग के लिए बहुत फेमस है क्योंकि डेजर्ट रीजन स्पेशली। देखिए कौन कौन से माइन रीजन, कौन कौन से मिनरल मिलते हैं, coal, iron, bauxite, copper, gold, aluminium, uranium, specially western Africa, okay. Mainly export to China, अब कहाँ कहाँ एक्सपोर्ट किया जाता है, China, Japan, South Korea and India too, okay. Some जैसे अडानी, अडानी की एक बेसिकली कमर्शियल विंग है, वो यहाँ basically, uh, Cape, uh, one of the best north western northern Australia में बेसिकली इनकी एक फर्म बेसिकली बॉक्साइट माइनिंग के लिए एक्टिव, एक्टिव है, ठीक है, अदानी ग्रुप प्राइवेट।
आगे देखिए, how Australia is important for India. Now because we are Indian, so we have to explore the Australia perspective of India. ठीक है, Australia has world largest reserve of uranium. ठीक है, uranium use for energy production, इसलिए nuclear reactor, civil nuclear tech. Okay, India is important Australia coking, coking coal. Okay, क्योंकि आयरन, कॉपर, गोल्ड यानी कि मिनरल हब है, that's why Australia is very important to India. Okay, growing number of Indian diaspora specially for education, education, health, ठीक, and job. These are three magnet which attract Indian diaspora to Australia. ठीक है, नेक्स्ट देख लीजिए, रीजन वाइज मिनरल डिपॉजिट देख लेते हैं। देखिए आर्नहेम, आर्नहेम लैंड, आप क्वेश्चन पूछा था, Arnhem Land bauxite deposit belong to which continent, that is Australia. तो ये बॉक्साइट के लिए फेमस है। ठीक, केप यॉर्क पेनिनसुला, ये भी बॉक्साइट है। यहीं पे अदानी की जो फर्म है ना, वो बॉक्साइट माइनिंग कर रही है, अदानी फर्म। ठीक है, अब देखिए कारपेंटेरिया बेसिन यूरेनियम के लिए। ठीक, ओके, ग्रेट सैंडी और great Sandy uranium and copper के लिए। ठीक, किम्बरले प्लेटू वेरी फेमस, दो तीन बार पीसीएस में, स्टेट पीसीएस में पूछा जा चुका है, किसके लिए, बॉक्साइट एंड आयरन के लिए। ठीक, अब देखिए great Victoria desert gold and natural gas के लिए। ठीक, इधर देखिए Flinders range very important, Flinders range of the Australia किसके लिए, आयरन के लिए। ठीक, okay, great dividing range, great dividing range पे क्या क्या मिलता है, copper, iron, coal. So this slide is very important because uh, some of the question directly asked from this slide, especially state services, even in UPSC, because the uranium pockets of the basically uranium, uranium and mineral pockets of the Australia is very important. Okay, next देखिए, नेक्स्ट देखिए, अब बेसिकली क्या है, देखिए ये भी वो ही है, देखिए रॉक हैम्पटन, ठीक है, इप्सविच, ओके, बोंगोंग, ये बेसिकली गैसियस स्पॉट है, यानी कि गैसेस, ये बेसिकली ये these are region for gas reserve. ठीक है, गैस रिजर्व एंड पेट्रोलियम, यानी कि these are petroleum reserve of Australia, petroleum and gas reserves. ठीक है, कहाँ कहाँ, कहाँ कहाँ पे, कुगली, कूलिया नोबिन, okay, Gippsland, Wollongong, Ipswich and Rockhampton, these are region for petroleum and oil resources. ठीक है, नेक्स्ट देख लीजिए Adani coal mining, I already told you this is the region. Okay, Adani point, देखिए ये Carmichael coal mine in the Galilee basin, यानी कि गैलीली बेसिन में, ठीक है। Largest coal mine of Australia owned by Adani mining firm, okay. Export from Hay Point, Hay Point to Abbott Point to India, okay. Environmental degradation, इसकी इनकी माइनिंग से क्या हुआ, इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन हुआ। That's why local localite are protesting against Adani mining firm and want to remove this firm from the Australia because they are creating a environmental problem, ठीक है, specially Great Barrier Reef, okay. Next देख लीजिए, अब ग्रेट बैरियर रीफ दो भी ऑलरेडी हम लोग कवर कर चुके हैं ग्रेट बैरियर रीफ, ठीक है। Largest coral reef system of the world, okay. Coral important perspective of marine ecology and diversity. Marine ecology means they are basically promoting rich fishing industry and, uh, zooplankton and flora and fauna, okay. World heritage site इसको घोषित किया गया, ठीक है। Cultural and spiritual importance to अब अब ओरिजिनल, यानी कि जो ऑस्ट्रेलिया के लोकलाइट पीपल है, नेटिव पीपल है, उनके लिए cultural and spiritual basically significance है किसका, ग्रेट बैरियर रीफ का, ओके। नेक्स्ट स्लाइड देख लीजिए, troubles to India over acquisition, ठीक है, यानी कि जो इंडिया बेसिकली जो एक इंडिया के एक्विजिशन ने किया है ऑयल रिजर्व्स का, माइनिंग का, कोल, उसमें क्या क्या प्रॉब्लम्स हैं, ठीक है। देखिए acquisition of petroleum field, okay, political instability in foreign sources, okay, natural environmental habitation, okay, loss in bidding process, यानी कि these are hurdles in taking acquisition in Australia, specially mineral exploration, okay. देखिए difficult in laying pipelines, but Pakistan and West China both are having a turmoil relationship with India. So basically क्या है ना, एक्सपोर्टिंग, एक्सपोर्टिंग जैसे oil, gas, petroleum by pipeline, वो प्रॉब्लम क्रिएट करिए किए because these pipelines comes through either China either from Pakistan, both both China and Pakistan having turmoil relationship with India, so this component also contribute basically over overseas acquisition of India, ठीक है, स्पेशली ऑस्ट्रेलिया। आगे देखिए कहाँ कहाँ पे हमने ओवरसीज कर रखा, कहाँ कहाँ पे प्रॉब्लम हो रही है। देखिए साउथ सूडान में कौन ले, कौन सी ओ एन जी सी, ठीक है, oil natural gas corporation two two three billion हमने वहाँ इन्वेस्टमेंट कर रखा है। मेजर ऑयल फील्ड देखिए Sudan, okay, and South Sudan, ठीक है। वियतनाम में देखिए oil basin of South China Sea, Chinese protest कर रहे हैं। ओ एन जी सी विदेश, ओ एन जी सी विदेश कहाँ कहाँ एक्टिव है, फूकान बेसिन। अब ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि फूकान बेसिन कहाँ है, तो फूकान बेसिन कहाँ है, साउथ चाइना सी में, ठीक है। This is key point. Oil could not be found ठीक है। बेसिकली यहाँ पे क्या किया हमने, एक्विजिशन कर लिया। एक्विजिशन करने के बाद जब हमने एक्सप्लोरेशन, एक्सप्लोरेशन किया कहाँ पे, फू कॉन बेसिन में, तो क्या हुआ, यहाँ ऑयल ही नहीं मिला, यानी कि हमारी जो इंटेल थी ऑयल के लिए वो रॉन्ग चली गई। दिस इज आल्सो प्रॉब्लम, ठीक है। आगे देखिए सखाइन आइलैंड, ये क्या है, रसिया। अब ये यही क्वेश्चन पूछा सकता है कि सखाइन आइलैंड कहाँ है, रसिया में, ठीक है, okay. Sakhalin island oil field acquired Imperial Energy, ठीक है, among the most inhospitable spot on the earth. O N G C interested in the Arctic region and Siberian oil field, यानी कि यहाँ पे भी ओ एन जी सी एक्टिव है, ठीक है। लॉस इन बिडिंग किसके साथ, बेसिकली एक्विजिशन में हमने बिडिंग में लॉस हुआ Kazakhstan, okay, with China, Kashagan oil. अब देखिए ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, खशगन, खशगन ऑयल फील्ड कहाँ है, कजाकिस्तान में, ठीक है, दिस इज इम्पोर्टेंट, ठीक है। 2010 में हमने कहा युगांडा से ऑयल फील्ड, चाइना से बिडिंग लॉस्ट हो गई, और सेम अंगोला से, यानी कि अंगोला, युगांडा और कजाकिस्तान में जब बिडिंग हुई तो हम चाइना से लूज कर गए, या कि वहाँ की ऑयल फील्ड किसको अलॉट हो गई, China rather than us, okay. आगे देखिए वेनेजुएला ओरिनोको बेल्ट, ओके, 60, देखिए 60 Orinoco belt 60% take under the political control, political tool, यानी कि वहाँ की जो लोकल लोकल पॉलिटिकल कंडीशन है उसके अकॉर्डिंग मैनूवरिंग होती है, ठीक है। Delay in production due to red tapism of the Venezuela, यानी कि जो वेनेजुएला का सिस्टम है करप्शन, रेड टेपिज्म, तो उसके कारण क्या है वहाँ प्रोडक्शन डिले हो रहा, ठीक है। इंफ्रा डेवलपमेंट, अब देखो चाइना क्या करता है, बेसिकली चाइना एक्विजिशन करने के बाद क्या करता है, वहाँ इंफ्रा डेवलप करना, करना था, बट इंडिया वैसा रिकॉर्ड फॉलो नहीं करता है। So that one of the reason basically हमारे जो एक्विजिशन प्रोसेस होते हैं मिनरल ऑयल और गैसेस एक्सप्लोरेशन के लिए outside of India, specially overseas like Sudan, like Venezuela, like Australia, तो उनमें बेसिकली क्या है हम इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड करा नहीं पाते हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करते नहीं, तो उसके कारण भी डिले हो जाता है, ठीक है। आगे देखिए, अब देखिए बेसिकली सम रेंजेस, देखिए माउंटेन ब्लैक कहाँ है, ऑस्ट्रेलिया में, ठीक है। पिलवरा बेसिकली ये आयरन के लिए फेमस है, ठीक, आयरन के लिए, ओके। देखिए आयरन, ये देखिए आयरन नोब, आयरन मोनार्क, ठीक है। These are so these basically iron mines हैं, ठीक है। माउंट मुंडी, ओके, आयरन, ठीक है। जेम्स रेंज, देखिए माउंट टॉम प्राइस और M P sound, these are locations for iron mines of the Australia, okay. ये some of the very important, specially Pilbara, ठीक है, Mount Black, Mount Burrows, these are famous. And third is Iron Knob and Port Pirie, these basically famous one, okay. You have to go through this.
आगे देखिए यूरेनियम, यूरेनियम रिजर्व की लोकेशन देख लेते हैं। देखिए रैम जंगल, okay, Nabra lake, Mary Kathleen, okay, Radium Hill, this is very important, Radium Hill ये very important, okay, Mount Fitton and Mount Painter, this is only, this is very important. They UP, in UP and Bihar BPSC ये ऑलरेडी पूछी जा चुकी है। रेडियम हिल कहाँ है, basically Australia and related to uranium reserve. Okay, next देखिए गोल्ड रिजर्व वेरी फेमस। अब देखिए ऑस्ट्रेलिया वर्ल्ड का कितना टेन परसेंट, यानी कि टेन परसेंट गोल्ड रिजर्व बेसिकली कहाँ है, ऑस्ट्रेलिया में। ओके, फेमस लोकेशन देख लेते हैं। देखिए Kalgoorlie very famous, okay, Coolgardie very famous, okay, Ballarat, Cracow, okay, Paddington and Boddington, okay, Nonsuch and Mount Morgan, these are location of gold mines in Australia. Okay, आगे देख लीजिए कॉपर रिजर्व, ओके, देखिए माउंट मॉर्गन, ओके, ये देखिए माउंट, ये कना कनमत्तू एंड टीनेट क्रैक। अब पूछ सकते हैं कि टीनेट क्रैक कॉपर माइंस कहाँ बिलोंग करती है, ऑस्ट्रेलिया में, और स्पेशली नॉर्थ ऑस्ट्रेलिया में, ठीक है, नॉर्थ ऑस्ट्रेलिया में। अब देख लीजिए basically natural gas natural gas reserve देख लीजिए, गिप्सलैंड, गिप्सलैंड बेसिन, ठीक है, ये गैस रिजर्व। फिर देख लीजिए Carnarvon basin, okay, Browse basin and Bonaparte basin, these are basin related to gas reserve of the Australia, ठीक है। आगे देखिए बॉक्साइट रिजर्व देख लीजिए, बीपा, ठीक है, गो मिशेल प्लेटू, देख पूछ सकते हैं कि Mitchell plateau related to bauxite reserve कहाँ से बिलोंग करता है, that belong to, that belongs from Australia, यानी कि मिशेल प्लेटू कहाँ है, ऑस्ट्रेलिया में। ओके, नेक्स्ट देख लीजिए, नेक्स्ट लोकेशन देखिए Boddington, Henty, Bluebird, okay, this is also related to copper, sorry bauxite reserve, ये इंपॉर्टेंट है, Beepa, okay, and Mitchell plateau. Next देखिए बेसिकली डायमंड से रिलेटेड देखिए, one of the largest diamond mine pink and red diamond, किस किस, यानी कि largest diamond, one of the largest diamond mines कहाँ पाई जाती हैं, ऑस्ट्रेलिया में। मोस्ट ऑफ द वैल्यूएबल कौन से, पिंक डायमंड और रेड डायमंड। लोकेशन देख लीजिए, Argyle diamond mine, this is very important, Argyle diamond mine from Australia, basically red and pink diamond, ठीक है, रेड एंड पिंक डायमंड।
अब थोड़ा पॉलिटिकली पढ़ लेते हैं, वो दो पॉलिटिकली हम कवर ही कर चुके। ये देखो वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया है, ठीक है, ये नदर्न ऑस्ट्रेलिया है, ये सदर्न ऑस्ट्रेलिया है, ओके। ये देखिए क्वींसलैंड है, ओके। ये देखिए न्यू साउथ वेल्स है, ये विक्टोरिया है और ये तस्मानिया है। अब सिटी पढ़ लेते हैं। देखिए Townsville, Brisbane, Sydney, Canberra, Melbourne, Adelaide, Perth. Mnemonic है B S C M A. Famous city, यहाँ से चलिए बेसिकली क्लॉकवाइज देखिए Brisbane, Sydney, Canberra, Melbourne, Adelaide और पर्थ, ठीक है। B S C, B S C M A, ठीक है। इस तरीके से आप चलेंगे क्लॉकवाइज तो ये निमोनिक आपको फॉलो करेगा। देखिए Brisbane, Sydney, Canberra, Melbourne, Adelaide, Perth, okay. Next देख लीजिए, इसलिए ऑलरेडी हम कवर कर चुके हैं। देखिए अब उन्होंने क्या है टेरिटोरियल वाइज, देखिए डार्विन में क्या है, बॉक्साइट रिजर्व है, ओके। पर्थ में क्या है basically platinum, agriculture and gold mining, city wise cover किया है। एडलाइड में क्या है basically shipping, building and petrochemical. Melbourne में क्या है मैन्युफैक्चरिंग। सिडनी में क्या होता है टेक्सटाइल, ओके। ब्रिस्बेन में क्या है टेक्सटाइल एंड पोर्ट, यानी कि सिटी के बेसिस पे बेसिकली इंडस्ट्रियल सेंटर कहाँ कहाँ लोकेटेड है, ओके, सिटी वाइज। आगे देखिए अब थोड़ा न्यूजीलैंड पढ़ लेते हैं, थोड़ा सा टॉपिक है। देखिए ये बेसिकली दो आइसलैंड है, ठीक है, North Island, okay, South Island. इनको कौन सी स्टेट डिवाइड करती है, कुक स्टेट इनको डिवाइड करती है, ठीक है। ये इधर पैसिफिक ओशियन है, इधर देखिए तस्मान ओशियन है, ठीक। नेक्स्ट स्लाइड देखिए, देखिए न्यूजीलैंड बेसिकली कैसे आइसलैंड है, वोल्केनिक आइसलैंड है, ओके, वोल्केनिक आइलैंड है, ओके। देखिए लेक तपुआ, लेक तपुआ कहाँ है, नॉर्थ आइसलैंड, नॉर्थ आइलैंड में, ठीक है, ओके। देखिए सदर्न आल्प्स, ये देखिए ये सदर्न आल्प्स है, ये कहाँ, न्यूजीलैंड में। पूछा जाए कि which of the island of the New Zealand belong to southern southern Alps, तो कौन सा आइलैंड है, साउथ आइलैंड, ठीक है। आगे थोड़ा लेक तपुआ के बारे में पढ़ते हैं। कल्डेरा, कल्डेरा रैंक बेसिकली क्या होती है, जैसे मान लीजिए ये वोल्केनिक एक्टिविटीज हो रही है, ठीक है, इस तरीके से, तो यहाँ पे एक बार एक्टिविटी हो चुकी है, एक बार एक्टिविटी हो चुकी है, फिर क्या हुआ, इसमें पानी भर गया, पानी भर गया, तो इस तरीके से फिर एक वोल्केनिक एक्टिविटी हुई, तो इसका मुंह और वाइड हो गया, ठीक, फिर इसमें पानी भर गया, डिप्रेशन से पानी भर गया, फिर बेसिकली इकोनॉमिक एक्टिविटी हुई, तो क्या हुआ, एक बार जब बार बार इकोनॉमिक सॉरी वोल्केनिक एक्टिविटी होती है तो इस तरीके की बेसिकली स्ट्रक्चर क्रिएट होके आता है, उसे क्या बोलते हैं, कल्डेरा, ओके। लेक तपुआ और mountain Tauhara dormant volcano. Dormant volcano वो वोल्केनो होते हैं बेसिकली जो एक्टिव नहीं होते हैं, ठीक है। An ex an explosive eruption in the volcano, empty magma chamber fall on the roof, magma chamber and caldera. Caldera later filled with water. Okay, basically क्या होता है, बार बार एक वोल्केनिक एक्टिविटी होती रहती है, होती रहती है, और एक टाइम पे क्या होता है कि एकदम बहुत इरप्टिव एक्सप्लोसिव एक्टिविटी होती है, तो उसका बेसिकली जो रूफ होती है वो कोलैप्स कर जाती है, यानी कि वोल्केनो की जो ऊपर वाली रूफ होती है टॉप, वो कोलैप्स कर जाती है। कोलैप्स करने के बाद ऐसे डिप्रेशन क्रिएट हो जाता है, और डिप्रेशन क्रिएट होने से उसमें वाटर फिल हो जाता है, तो उसी को क्या कहते हैं, कल्डेरा लेक। यानी कि जो लेक तपुआ है बेसिकली नॉर्थ न्यूजीलैंड में, वो बेसिकली कैसा है, वोल्केनिक कल्डेरा लेक है, ठीक है। आगे देखिए, ये देखो थोड़ा caldera lake basically pictorially explain किया गया। देखिए पहले ये देखिए फिशर एक्टिविटी थी, ठीक है, ओके। सेकंड फेज में देखिए ये फिशर एक्टिविटी दो जगह हुई, ओके। देखिए कल्डेरा कोलैप्स कर गया, ये देखिए कल्डेरा कोलैप्स हुआ, कोलैप्स होने के बाद यहाँ वाटर डिप्रेशन हो गया, तो क्या हुआ बेसिकली यहाँ वाटर फिल हो गया, तो क्या ये कल्डेरा लेक बन गई, ठीक है। आगे देखिए क्लाइमेट देख लीजिए, जो नॉर्थ आइलैंड है उसमें चाइना टाइप है, ठीक है, और जो बेसिकली साउथ आइलैंड है उसमें लॉरेंशियल टाइप है। ये हम ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुके हैं पीछे वाले लेक्चर में क्लाइमेटोलॉजी में, ठीक है, ओके। देखिए तारानाकी, ये एक very important question, Taranaki plain किस पे है, नॉर्थ आइलैंड पे, और कैंटबरी प्लेन किस पे है, साउथ आइलैंड पे, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है। आगे देखिए तारानाकी प्लेन क्यों फेमस है, वोल्केनिक प्लेन है, okay, volcanic mountain Taranaki, okay, more than 50% region of pasture land, यानी कि पास्चर लैंड यानी कि you can say the dairy activity farm land, okay, sheep, cattle, dairying and meat activity के लिए ये basically Taranaki famous plain is very famous for commercial dairying farming, okay. अब देखिए Canterbury plain pastoral farming, okay, predominant sheep, okay, sheep farming के लिए, यानी क्या यहाँ ग्रासेस होती हैं, ठीक है, न्यूजीलैंड में। Farming for lamb wool, okay, then cattle rearing and meat dairying, यानी कि मीट और डेयरी प्रोडक्शन के लिए basically Canterbury plain very famous है because they are beautiful pasture land और ग्रास लैंड, ठीक है। सिटीज़ देख लेते हैं, सबसे देखिए टॉप पे देखिए ऑकलैंड है, ठीक है, फिर वेलिंगटन है, ओके, फिर क्रिश्चियन चर्च है, फिर ड्यूनिन है, ओके। तो चारों सिटी पे क्या है, बेसिकली क्रिकेट ग्राउंड है, यानी कि क्रिकेट स्टेडियम है चारों पे। तो if you are cricket fan तो यू कैन इजीली रिमेंबर। तो सबसे नॉर्थ पे ऑकलैंड है, फिर वेलिंगटन है, फिर क्रिश्चियन चर्च है, ड्यूनिन है, यानी कि चारों सिटी में क्या है, क्रिकेट स्टेडियम है, ठीक है। आगे देखिए अब सिटी जो चारों सिटी है किसके लिए फेमस है, देखिए ऑकलैंड। ऑकलैंड बेसिकली क्या है, मेजर पोर्ट ठीक है। ऑकलैंड में इसकी major port, food processing and tourism, यानी कि ऑकलैंड इसके लिए फेमस है। वेलिंगटन देख लीजिए, टूरिज्म, इंटरनेट एंड आईसीटी यानी फिल्म प्रोडक्शन। क्रिश्चियन चर्च देख लीजिए, agriculture allied activities, meat and wool processing, dairy and biotechnology. Dunedin, Dunedin basically university, यानी कि अब ये पूछा सकता है कौन सी सिटी बेसिकली न्यूजीलैंड की एजुकेशन के लिए फेमस है, that is Dunedin. Basically Indian diaspora यहाँ पे वेलिंगटन और डुनेडिन, यहाँ बेसिकली जॉब के लिए, वेलिंगटन में किसके लिए, आईसीटी जॉब के लिए, और डुनेडिन में बेसिकली एजुकेशन के लिए, ठीक। So this is these city are very famous. So guys this is lecture regarding mapping of Australia. I hope आप लोगों को पसंद आया होगा। सो प्लीज़ अगर वीडियो पसंद आया होगा तो please like share and subscribe, that will give me little bit more motivation to make good video. Thank you, thank you very much.